Hi, welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर 14 सॉल्व करते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। If x and y vary inversely and x is equal to 15 when y is equal to 6, find y when x is equal to 9. Okay, मतलब देखिए ये क्वेश्चन इतना आसान है ना कि यदि आप 13 तक सॉल्व किए हैं और मेरा वीडियो देखे हैं 13 तक, तो इसमें तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, सच में बहुत आसान है। देखिए पहले ही बोल दिया है इस क्वेश्चन में कि if x and y vary inversely, मतलब कि दोनों जो है इन्वर्सली वेरी कर रहे हैं, मतलब कि x y जो है दो क्वांटिटीज हैं, ऐसे क्वांटिटीज हैं कि ये इनवर्स प्रोपोर्शन में है, और इसमें दो वैल्यूज भी दे दिया है, x equal 15 है तो y equal 6 है, और फिर दे दिया है कि y की वैल्यू बताइए जब x equal to 9 हो। तो फटाफट हम क्या करेंगे, फटाफट हम टेबल बनाएंगे, ठीक है। तो we have, चलिए टेबल बना, तो मैंने टेबल बना लिया है। यहाँ पर x की वैल्यू पहले पहले क्या दिया है वो लिख लीजिए। x equal to है 15, तो y equal to क्या है ना 6। ओके, अब जो पूछ रहा है कि what is the value of y, y की वैल्यू क्या होगी when x equal to 9, जब 9 होगा तो what will be this, ठीक है। मतलब कि आपको y की वैल्यू बतानी है, यहाँ पर क्या होगा। तो हम यहाँ पे मान लेंगे, सपोज कर लेंगे, या फिर क्वेश्चन मार्क ही रहने देते हैं, क्वेश्चन मार्क की वैल्यू पता कर लेंगे, है कि नहीं। तो यहाँ पर हमें पहले ये करना पड़ेगा कि हम ये जान गए कि x और y क्या है, इन्वर्सली वेरी कर रहे हैं। इसका मतलब कि इनवर्स प्रोपोर्शन का जो प्रिंसिपल होता है वही अप्लाई होगा। मीन्स x और y की जो वैल्यूज हैं रिस्पेक्टिव केसेस में, ईच केस में उनका प्रोडक्ट जो होगा वो इक्वल होगा ईच केस में। कहने का मतलब यही है। Means we can write since, लिख सकते हैं यहाँ पहले कि since x and y are in inverse proportion, therefore क्या लिख सकते हैं हम, 15 into 6 okay is equal to 9 into this, ठीक है। मतलब कि x और y के दोनों वैल्यूज को मल्टीप्लाई कर देते हैं, प्रोडक्ट निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे प्रोडक्ट निकालेंगे तो वो कांस्टेंट रहता है हमेशा, मींस 9 में और इसमें भी मल्टीप्लाई करेंगे तो वही वैल्यू आएगा जो हम 15 और 6 में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा, तो ठीक है। मींस 9 इंटू क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू जो है निकालनी है आपको। मीन्स यहाँ से हम क्वेश्चन मार्क निकालना है तो हम 9 को ट्रांसपोज कर देंगे, तो question mark is equal to 15 multiplied by 6 upon 9, तो 3 3 जा 9, 3 2 जा 6, 3 1 जा 3 एंड 3 5 जा 15, 5 2 जा 10। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे 10 रहेगा। मीन्स यहाँ पर जो वैल्यू होगी वो होगी 10, मीन्स y की वैल्यू 10 होगी when x is equal to 9। Great. चलिए क्वेश्चन नंबर 15 पे चलते हैं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 15 ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि if x and y vary inversely and x equal to 18 when y equal to 8, find x when y equal to 16। तो ये भी बहुत आसान है, यहाँ पर दो वैल्यूज दे दिया है और कह रहा है दोनों क्वांटिटीज जो हैं वो इन्वर्सली वेरी कर रही हैं। अभी बताइए इन्वर्सली वेरी करेंगी तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो कांस्टेंट रहेगा हमेशा, है कि नहीं? तो यहाँ भी वही करेंगे हम जैसा कि हम क्वेश्चन नंबर 14 में किए थे। तो we have table हम बना लेंगे, तो इसमें टेबल बनाना आसान है एक्चुअली। हम यहाँ पर एक्स वाई लिखेंगे, ये दोनों क्वांटिटीज़ को जो दिया हुआ है, और इसके आगे दो कॉलम बना लेंगे जिसमें ओके एक्स की वैल्यू पहली वाली बार क्या दिया है, देखिए x equal to 18 दिया हुआ है तो लिख देंगे 18, वाई की वैल्यू क्या दिया हुआ है 8, तो 8 लिख देंगे। उसके बाद से एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, मीन्स यहाँ पर नहीं पता, और वाई इक्वल टू दे दिया है 16। ओके, तो हमने एक बात जानते हैं हम लोग कि यदि x और y जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हैं तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो कांस्टेंट होगा, मतलब 18 इंटू 8 जो भी आएगा वो इक्वल आएगा this much into 16, right. तो लिख सकते हैं कि we can write x की वैल्यू लिखने की जरूरत नहीं है, हम डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यू लिख देते हैं 18 into 8 is equal to question mark into 16। तो हमें निकालना है क्वेश्चन मार्क की वैल्यू, तो हम यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकाल लेते हैं। देखिए क्वेश्चन मार्क वैल्यू निकालेंगे तो 16 से डिवाइड करना पड़ेगा इस पूरे में, है कि नहीं? तो हो जाएगा 18 इंटू 8 अपान 16, राइट। तो 4 4 जा 16, 4 2 जा 8 एंड 2 2 जा 4 एंड 2 1 जा 2। ओके, थोड़ा सा 1 बड़ा बन गया। ओके, 2 1 जा 2 एंड 2 9 जा 18, मीन्स क्वेश्चन मार्क जो पे 9 रहना चाहिए, है कि नहीं? 9 क्यों? क्योंकि 9 का मल्टीप्लिकेशन यदि आप 16 में करेंगे तो उतना ही आएगा जितना 18 का मल्टीप्लिकेशन 8 में करने पे आता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो 9 आएगा, मीन्स x की जो वैल्यू होगी वो 9 होगी, राइट। तो यदि आपको अच्छा लगा एक्सप्लेनेशन तो बिल्कुल लाइक कर दीजिए, दोस्तों शेयर करिए। कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, हमेशा इंतजार रहता है मुझे आपके कमेंट का। Thank you again, bye, मिलते हैं आपको नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you so much for watching.